नमस्कार दोस्तों, Dharmis Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम टेस्ट में अलग और बहुत ही डिलीशियस एग्जोटिक करी बनाएंगे, जिसे आप रोटी, पराठा, नान, कुलचा के साथ खा सकते हो। और ये बनाने में जितनी आसान है, खाने में उतनी ही मज़ेदार है। और इसे हम ढेर सारी सब्जियां और पनीर के साथ बनाएंगे और जिसमें हम क्रीम का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे, तो ये खाने में भी बहुत ही हेल्दी है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं बनाना exotic curry.
Exotic curry बनाने के लिए सबसे पहले हम ग्रेवी बना करके तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ सात से आठ काजू और तीन टमाटर को मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब उसी के साथ वन फोर्थ कप जितना पानी ऐड करेंगे और इसे मैंने कुकर में डालकर बॉईल कर लिया था। तो टमाटर और काजू बिल्कुल ठंडे हो गए हैं, तो इसे मिक्सी जार में डाल देंगे। अब उसी के साथ एक टेबलस्पून कसूरी मेथी, एक टीस्पून ओरेगेनो, दो टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, डेढ़ टीस्पून गरम मसाला, आप चाहे तो किचन किंग मसाला भी ऐड कर सकते हो, डेढ़ टीस्पून धनिया जीरा पाउडर, आधी टीस्पून जीरा, आधी टीस्पून हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार और वन फोर्थ टीस्पून हींग ऐड करेंगे। अब इन सभी सामग्री को महीन पीस लेंगे। तो यहाँ हमारी करी बनाने के लिए ग्रेवी रेडी है। हमें इस तरह से बिल्कुल महीन पीसना होगा। अब पैन में दो से तीन टेबलस्पून जितना ऑलिव ऑयल लेंगे। जब तेल हल्का सा गर्म हो जाए तब उसी में आधी टीस्पून जीरा डाल देंगे और थोड़ा सा भून लेंगे। अगर आप ऑलिव ऑयल का यूज़ नहीं करना चाहते तो आप जो भी तेल यूज़ करते हो उसी के साथ बना सकते हो। अब सबसे पहले हम इसमें आधा कप उबले हुए बेबी कॉर्न ऐड करेंगे। वन फोर्थ कप जुकीनी भी ऐड करेंगे। वन फोर्थ कप छोटे टुकड़ों में कटा हुआ लाल शिमला मिर्च, वन फोर्थ कप छोटे टुकड़ों में कटा हुआ पीला शिमला मिर्च और वन फोर्थ कप छोटे टुकड़ों में कटा हुआ हरा शिमला मिर्च ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। स्वादानुसार नमक भी डाल देंगे ताकि सब्जियां जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। अब इसे चलाते हुए दो से तीन मिनट पका लेंगे। गैस की आंच मध्यम रखेंगे। दो से तीन मिनट पकाने के बाद आप देख सकते हो कि जुकीनी सॉफ्ट हो गई है। तो यहाँ हमारी सब्जियाँ पक गई है। अब उसी के साथ एक कप उबली हुई ब्रोकोली भी ऐड करेंगे। और यहाँ मैंने टमाटर के बीज निकालकर चौकार कट कर लिया था, जो कि वन फोर्थ कप है, और थोड़े से इसमें चेरी टमाटोज़ भी है, तो वो भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अब इसे टमाटर सॉफ्ट होने तक पका लेंगे, क्योंकि ब्रोकोली तो ऑलरेडी पकी हुई है। तो ढक्कन लगा देंगे और दो मिनट पकने देंगे।
दो मिनट के बाद आप देख सकते हो कि टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं। तो यहाँ हमारी सभी सब्जियाँ पक गई हैं। अब उसी के साथ हमने जो ग्रेवी बनाकर रखी थी, वो सारी की सारी ऐड करेंगे। और ग्रेवी आपको कितनी गाढ़ी चाहिए, उसी के हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। 100 ग्राम कसा हुआ पनीर भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अब इसे ढक्कन लगाकर उबाल आने तक पका लेंगे। हमें इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ आप देख सकते हो कि सब्जी में अच्छा सा उबाल आ गया है। तो यहाँ हमारी करी रेडी है। अब उसी के साथ एक क्यूब चीज़ को कद्दूकस करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ हमारी बनाने में आसान और झटपट बनने वाली एग्जोटिक करी रेडी है। एक टेबलस्पून टमाटो केचप ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहे तो टमाटो केचप की जगह पर चीनी भी ऐड कर सकते हो, लेकिन टमाटो केचप का टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो यहाँ हमारी करी रेडी है, जिसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। ऊपर थोड़ा सा चीज़ कद्दूकस करेंगे। आप इस करी को पूरी पराठा नान किसी के साथ भी सर्व कर सकते हो। दोस्तों, आज की रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर हर बार पंजाबी सब्जी बना बना कर पक गए हो तो इस आसान सी रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मैं धर्मी फिर मिलूँगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।